हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। स्वागत करते हैं आप सभी का Yuvashakti GK Quiz में। तो दोस्तों आज bihar D.El.Ed के लिए सोशल साइंस प्लस साइंस का जो प्रैक्टिस सेट आपको दिया जा रहा था, आज प्रैक्टिस सेट नंबर 5 को कवर करेंगे, क्योंकि इससे पहले ऑलरेडी हम सभी 4 प्रैक्टिस सेट कंप्लीट कर चुके थे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस प्रैक्टिस सेट को, कंप्लीट जरूर सॉल्व कीजिएगा।
आइए फर्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम बौद्ध संगीति किसके शासनकाल में हुआ था? अगर इन सेट में किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता हो तो अपना आंसर आप सभी नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो याद रखिएगा आप सभी, प्रथम बौद्ध संगीति जो हुई थी फ्रेंड वो अजातशत्रु के शासनकाल में हुई थी। कब हुआ था? 483 ईसा पूर्व में हुआ था, ध्यान रखिएगा। ईसा पूर्व, ईसा पूर्व क्या होता है? ईसा मसीह के जन्म के पहले को ईसा पूर्व कहते हैं और ईसा मसीह के जन्म के बाद को हम सभी ईस्वी कहते हैं। ईसा पूर्व और ईस्वी में फर्क आप सभी देख लीजिए क्या है। देखिए ईसा पूर्व जो होता था वो क्या होता था, इसमें समय उल्टा चलता था। जैसे कि 5 है तो 4 होगा, 4 के बाद 3 होगा, 3 के बाद 2 होगा, उसके बाद 1 होगा। और ईस्वी में क्या होता था, तो ईस्वी में जो होता है वो सीधा चलता है, जैसे 1 2 3 4। अभी क्या चल रहा है, ईस्वी चल रहा है, ध्यान रखिएगा। तो ईसा पूर्व उल्टा चलता था, ये चीज पे गौर कीजिएगा आप सभी। और प्रथम बौद्ध संगीति जो हुआ था ये कहाँ हुआ था? राजगीर में। तो ध्यान रखिएगा आप सभी, राजगीर में प्रथम बौद्ध संगीति हुआ था फ्रेंड। और इसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो महाकश्यप के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा? महाकश्यप के द्वारा किया गया था, याद रखिएगा आप सभी। देखिए कालशोक के शासनकाल में दूसरी बौद्ध संगीति हुई थी। कालशोक के शासनकाल में दूसरी बौद्ध संगीति हुई थी कहाँ पे? वैशाली में। तो ये भी आप सभी नोट कीजिएगा, वैशाली में हुआ था। डेट क्या था इसका? 383 ईसा पूर्व, 383 ईसा पूर्व हुआ था। अध्यक्ष कौन था? सबकामी था, अध्यक्ष सबकामी था। उसके बाद अशोक के शासनकाल में तीसरी बौद्ध संगीति हुई थी। तो ध्यान रखिएगा आप सभी, अशोक के शासनकाल में तीसरी बौद्ध संगीति हुई थी कब? 255 ईसा पूर्व में। कब हुआ था? 255 ईसा पूर्व में। कहाँ पे हुआ था? पाटलिपुत्र में, पाटलिपुत्र में हुआ था, ध्यान रखिएगा आप सभी। और अध्यक्ष कौन था इसका? तो मोगलीपुत्र त्रिश इसके अध्यक्ष थे। उसके बाद जो है कि कनिष्क के शासनकाल में चतुर्थ बौद्ध संगीति हुई थी। नोट करते चलिएगा जितना फैक्ट आपको बता रहे हैं। इसके शासनकाल में चौथी बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया था कुंडलवन में, कुंडलवन में आयोजित किया गया था। और ये ईस्वी की प्रथम शताब्दी में हुआ था, ध्यान रखिएगा, ईस्वी की प्रथम शताब्दी में हुआ था। और इसके अध्यक्ष किसने की थी? वसुमित्र या अवघोष ने। किसने? वसुमित्र या अवघोष ने की थी, ध्यान रखिएगा। ये चारों बौद्ध संगीति के बारे में आपको बता दिए डिटेल से, इसे आप सभी नोट कर लीजिएगा। और देखिए कनिष्क के समय में ही बौद्ध संगीति दो भाग में विभाजित हो चुका था, हीनयान और महायान धर्म में विभाजित हो गया था।
आइए अगला क्वेश्चन है, गुजरात में किस स्थान पर हड़प्पा की सभ्यता के अवशेष मिलते हैं फ्रेंड? राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे लोथल में मिलते हैं, ध्यान रखिएगा। लोथल कहाँ पे है? गुजरात में स्थित है, यहाँ पर हड़प्पा सभ्यता के अवशेष मिलते हैं, ध्यान रखिएगा आप सभी। इसके खोजकर्ता कौन थे फ्रेंड? रंगनाथ राव, ध्यान रखिएगा आप सभी, रंगनाथ राव इसके खोजकर्ता थे। इसकी खोज 1957 से लेकर 58 के बीच में किया गया था, ईस्वी 1957 से 58 के बीच में किया गया था। और किस नदी के तट पर है, कभी कभी पूछता है, तो भोगवा नदी के तट पर स्थित है, ध्यान रखिएगा आप सभी। भोगवा नदी के तट पर स्थित है, अहमदाबाद के गुजरात में स्थित है, अहमदाबाद जिला गुजरात में स्थित है, ध्यान रखिएगा आप सभी। क्वेश्चन क्लियर है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन ये बन रहा है कि निम्न में से किस द्रव्य का उपयोग हड़प्पा कालीन की मुद्राओं के निर्माण में मुख्य रूप से किया जाता था? तो देखिए टेराकोटा द्रव्य का उपयोग करते थे, ध्यान रखिएगा, मुद्रा को बनाने में। Option number A right answer है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, तृतीय पानीपत का युद्ध हुआ था। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए तृतीय पानीपत का युद्ध जो हुआ था अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच में हुआ था। और यह कब हुआ था? 1761 ईस्वी में हुआ था। देखिए पानीपत का तीन युद्ध हुआ था, तीनों युद्ध के बारे में बताते हैं। प्रथम युद्ध 1526 ईस्वी में, किसके किसके बीच में? बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में। इस युद्ध में क्या हुआ था? बाबर का जीत हुआ और इब्राहिम लोदी का हार हुआ था और लोदी वंश समाप्त हो गया। उसके बाद मुगल वंश की स्थापना हुई थी। उसके बाद दूसरा युद्ध जो हुआ था वो अकबर और हेमू के बीच में हुआ था 1556 ईस्वी में। इस युद्ध में क्या हुआ था? अकबर का विजय हुआ और हेमू का हार हुआ था। और तीसरा युद्ध कब हुआ था? 1761 में अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच में। मराठा का बुरी तरह से पराजय हुआ था और अहमद शाह अब्दाली का जीत हुआ था। तो ध्यान रखिएगा ये तीनों युद्ध को जो कि पेपर में पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, उस्ताद मंसूर खां किसके शासनकाल के प्रसिद्ध चित्रकार थे? राइट आंसर बी हो जाएंगे, जहांगीर के शासनकाल के प्रसिद्ध चित्रकार थे उस्ताद मंसूर खां। अगला क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड, 1919 में अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन किस स्थान पे हुआ था? तो ये हुआ था दिल्ली में, ध्यान रखिएगा। 1919 में अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन जो हुआ था फ्रेंड वो कहाँ पे हुआ था? दिल्ली में आयोजित किया गया था। सी राइट आंसर है। क्वेश्चन क्लियर है। अगला क्वेश्चन है, किस गवर्नर के कार्यकाल के दौरान कोलकाता के विक्टोरिया मेमोरियल हॉल का निर्माण हुआ था? राइट आंसर ऑप्शन में डी हो जाएंगे, हार्डिंग के समय में फ्रेंड क्या हुआ था? कोलकाता के विक्टोरिया मेमोरियल हॉल का निर्माण हुआ था। ऑप्शन में डी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, किसके समय में कोलकाता में प्रथम न्यायालय की स्थापना की गई थी फ्रेंड? तो फ्रेंड आप सबको पता होना चाहिए कोलकाता में जो प्रथम न्यायालय की स्थापना जो की गई थी वो वॉरेन हेस्टिंग के समय में की गई थी, ध्यान रखिएगा। देखिए लॉर्ड हेस्टिंग अलग है और वॉरेन हेस्टिंग अलग है, ध्यान रखिएगा आप सभी। ये 1773 के तहत 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत इसे गवर्नर जनरल बनाया गया था, ध्यान रखिएगा, बंगाल का।
रॉबर्ट क्लाइव बंगाल का प्रथम गवर्नर था। लॉर्ड कैनिंग जो है फ्रेंड ये कौन थे? तो ये भारत के अंतिम गवर्नर जनरल तथा प्रथम वाइसराय थे, ध्यान रखिएगा। भारत के अंतिम गवर्नर जनरल तथा प्रथम वाइसराय लॉर्ड डलहौजी ने कुशासन नीति को अपनाया था और इसी के शासनकाल में पहली बार जो है कि 1853 में रेल लाइन बिछवाई गई थी, जो कि 34 किलोमीटर की लाइन थी मुंबई से थाने के बीच में। इसने डाक टिकट की शुरुआत की थी, प्लस में बिजली का तार भी बिछवाया था, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, निम्नलिखित में से किस शाम को हिंदुस्तान का तोता कहा जाता है? तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए अमीर खुसरो को। अमीर खुसरो को जो फ्रेंड हिंदुस्तान का तोता भी कहा जाता है या शाम को हिंदुस्तान का तोता भी कहा जाता है। ये भी कह सकते हैं हिंदुस्तान का तोता किसे कहते हैं? अमीर खुसरो को कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, अमीर खुसरो का जन्म स्थान है। तो देखिए अमीर खुसरो का जो जन्म हुआ था फ्रेंड वो पटियाली में हुआ था, ध्यान रखिएगा, ए राइट आंसर रहेंगे। कहाँ पे हुआ था? पटियाली में। अगला क्वेश्चन है, अमीर खुसरो किसके शिष्य थे? निजामुद्दीन औलिया के शिष्य थे Amir Khusro. Option number B right answer रहेंगे, निजामुद्दीन औलिया के। अगला क्वेश्चन है, हिंदुस्तान फर्टिलाइजर्स लिमिटेड के अधीन निम्नलिखित नगरों में से कहाँ उद्योग स्थापित किया गया है? तो ये जो स्थापित किया गया है बरौनी में किया गया है। बरौनी कहाँ पे है? बिहार में पड़ते हैं। बी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड, अगला क्वेश्चन ये बन के स्वामी सहजानंद का संबंध था। तो देखिए स्वामी सहजानंद का जो संबंध था वो किससे था? बिहार के किसान आंदोलन के साथ था। Option number C right answer रहेंगे। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्रता पूर्व बिहार में बड़े जमींदारों की राजनीतिक शक्ति बचाने का माध्यम था आर्थिक स्थिति को। ध्यान रखिएगा, स्वतंत्रता के पूर्व बिहार में बड़े जमींदारों की राजनीतिक शक्ति बचाने का माध्यम क्या था? आर्थिक शक्ति को। Option number C right answer रहेंगे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से एक उत्तर भारतीय नृत्य है। तो फिर आपको पता होना चाहिए उत्तर भारत का नृत्य जो है वो कथक है। कथक क्या है? ये एक शास्त्रीय नृत्य, ध्यान रखिएगा, जो कि उत्तर प्रदेश का ये नृत्य यूपी का है, ध्यान रखिएगा आप सभी। कहाँ का है? यूपी का नृत्य है। और ये बिरजू महाराज क्या करते थे, ध्यान रखिएगा आप सभी। कथक कली कहाँ की है? केरल की है। मणिपुर मणिपुर की है। उड़ीसा जो है ये उड़ीसा का ही शास्त्रीय नृत्य है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, कुचिपुड़ी किस राज्य की नृत्य शैली है? तो देखिए कुचिपुड़ी जो है ये किस राज्य की नृत्य शैली है? आंध्र प्रदेश की है। बी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन है, दक्षिण भारत की नदियों में सबसे लंबी नदी है। दक्षिण भारत की लंबी नदी कौन सी है? तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है गोदावरी और उत्तर भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? गंगा है, ध्यान रखिएगा आप सभी।
दक्षिण भारत की बात किया जाए तो गोदावरी सबसे लंबी नदी है। अगला क्वेश्चन है, जवाहर सागर, राणा प्रताप सागर तथा गांधी सागर जलाशय किस नदी पर निर्मित है? तो ये निर्मित है चंबल नदी पर। Option number B right answer है। तो ध्यान रखिएगा, जवाहर सागर, राणा प्रताप सागर बांध तथा गांधी सागर जलाशय जो है ये निर्मित है चंबल नदी पर। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं फ्रेंड, उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के पश्चिम में कौन सा महासागर स्थित है? तो फ्रेंड उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के पश्चिम में जो स्थित महासागर है प्रशांत महासागर है, ध्यान रखिएगा। प्रशांत महासागर जो है फ्रेंड ये सबसे बड़ा महासागर है। हिंद महासागर जो है ये कहाँ पे है? भारत के दक्षिण में स्थित है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, निम्न में से कौन सा अंडमान एवं निकोबार द्वीपों का आदिम जनजाति समूह नहीं है? तो देखिए अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का आदिम जनजाति जो समूह नहीं है वो है कादर, ये नहीं है, ध्यान रखिएगा आप सभी। जबकि जारवे, सेंटोनिलिज, ओनगे ये सभी जो है कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह का आदिम जनजाति है, जबकि कादर नहीं है। देखिए कादर जनजाति जो है ये देखने को मिलता है हमें केरल राज्य में, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, भारत का सबसे बड़ा राज्य क्षेत्रफल में कौन सा है? तो क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य जो है वो राजस्थान है, ध्यान रखिएगा आप सभी। और सबसे छोटा कौन सा है? गोवा। तो ये दो चीज को याद रखिएगा। जनसंख्या में सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश, यूपी है। और सबसे कम कौन सा है? सिक्किम है, ध्यान रखिएगा आप सभी। सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व किस राज्य का है? बिहार का है, ध्यान रखिएगा। और सबसे कम अरुणाचल प्रदेश का है। सबसे अधिक साक्षरता दर किस राज्य में है? केरल में है, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, सूर्य ग्रहण के दौरान निम्नलिखित में से कौन सा सूर्य, चंद्रमा तथा पृथ्वी की संगीत स्थिति को सही ढंग से दर्शाता है? राइट आंसर ऑप्शन में भी जाएंगे सूर्य तथा पृथ्वी के बीच चंद्रमा, ध्यान रखिएगा आप सभी। देखिए सूर्य ग्रहण जब होता है तो क्या होता है, सूर्य तथा पृथ्वी के बीच में क्या आता है? चंद्रमा आता है, जो कि चंद्रमा का छाया पड़ने लगता है पृथ्वी पे। तो क्या होता है, सूर्य का किरण पृथ्वी पे नहीं पहुंच पाता है, जिसके कारण से हम सभी क्या कहते हैं, उसे सूर्य ग्रहण कहते हैं, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, अलकनंदा का उद्गम स्थल है। राइट आंसर ऑप्शन में जाएंगे संतोपथ। फिर संतोपथ जो है अलकनंदा का उद्गम स्थल है। अगला क्वेश्चन है, दादरा एवं नगर हवेली किस उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार में आता है? तो राइट आंसर ऑप्शन में सी हो जाएंगे बंबई उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार में दादरा एवं नगर हवेली, और इसके अलावा एक दमन और द्वीप भी आता है, ध्यान रखिएगा। दादरा एवं नगर हवेली प्लस में दमन द्वीप आता है बंबई उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार में। अगला क्वेश्चन है, झारखंड उच्च न्यायालय की स्थापना कहाँ की गई थी?
राइट आंसर ऑप्शन में से जाएंगे रांची में इसकी स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन है, दास कैपिटल किसकी पुस्तक है? देखिए फेमस पुस्तक है दास कैपिटल और कई बार क्वेश्चन पूछे भी गए, तो याद रखिएगा आप सभी ये पुस्तक है कार्ल मार्क्स की, ध्यान रखिएगा आप सभी, बी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं फ्रेंड, भारत किस देश को लौह अयस्क का सर्वाधिक निर्यात करता है? तो ये किया जाता है जापान को। देखिए भारत जो है कि सबसे अधिक लौह अयस्क निर्यात जो करता है वो जापान को करता है। अगला क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार विजेता प्रथम एशियाई अर्थशास्त्री प्रो अमर्त्य सेन की लिखित पुस्तक है। तो इसकी लिखित पुस्तक है उपयुक्त में से सभी, यानी कि collective choice and social welfare, उसके बाद जो है कि पॉवर्टी अन फेमिस, उसके बाद है India economic development and social opportunity, ये सभी ये ध्यान रखिएगा आप सभी प्रथम एशियाई अर्थशास्त्र प्रो अमर्त्य सेन की लिखी पुस्तक। ऑप्शन नंबर डी राइट answer रहेंगे। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं फ्रेंड, योजना पत्रिका का प्रकाशन कहाँ से होता है? तो इसका प्रकाशन जो होता है सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय द्वारा होता है, याद रखिएगा आप सभी, बी राइट आंसर रहेंगे। ध्यान रखिएगा योजना पत्रिका का प्रकाशन जो होता है सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के द्वारा होता है। अगला क्वेश्चन है, मोड वेट संबंधित है, तो ये संबंधित है मूल्य वर्धित कर से। अगला क्वेश्चन है, भारत में श्वेत क्रांति का जनक माना जाता है। ए राइट आंसर है डॉक्टर वर्गीज कुरियन को भारत में श्वेत क्रांति का जनक माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, लघु एवं कुटीर उद्योग इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि वे बहुतों को रोजगार प्रदान करते हैं। तो लघु एवं कुटीर उद्योग इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि वे बहुतों को रोजगार प्रदान करते हैं फ्रेंड। अगला क्वेश्चन है, प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो आपको पता होना चाहिए प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष जो थे वो केसी नियोगी थे। तो याद रखिएगा ए राइट आंसर है केसी नियोगी। अगला क्वेश्चन है, खनिज पदार्थों के उत्पादन में निम्नलिखित में से कौन सा राज्य प्रथम स्थान रखता है? तो देखिए खनिज उत्पादन में जो प्रथम स्थान रखता है वो है झारखंड। ऑप्शन में बी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय हीरा संस्थान कहाँ स्थापित है? तो ये स्थापित है सूरत में। अगला क्वेश्चन है, विश्व में कोयला उत्पादन में अग्रणीय देश है, तो ये है चीन। अगला क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड, जानकी रमन समिति का गठन किस उद्देश्य से किया गया था?
तो ये किया गया था बैंकों की प्रतिभूतियों के सौदे की जांच हेतु किया गया था। तो जानकी रमन समिति का गठन जो किया गया था वो बैंकों की प्रतिभूतियों के सौदे की जांच हेतु। ऑप्शन नंबर डी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, मानव सूचकांक किसने बनाया था? तो ये UNDP के द्वारा बनाया गया था मानव सूचकांक। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड, चाय निर्यात के मामलों में विश्व में अग्रणीय देश है। तो इस देश का नाम है श्रीलंका। तो ऑप्शन नंबर डी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, नीली क्रांति का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? तो यह संबंधित है मत्स्य पालन से। तो याद रखिएगा आप सभी, नीली क्रांति का संबंध जो है वो मत्स्य पालन से है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड, विश्व में कॉफी का अधिकतम उत्पादन किस देश में होता है? तो ये होता है ब्राजील में। तो याद रखिएगा आप सभी, विश्व में कॉफी का अधिकतम उत्पादन ब्राजील में होता है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड, अगला क्वेश्चन ये बन रहा है कि भारत में हीरे की खान कहाँ स्थित है? तो ये कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश में। तो हीरे की खान मध्य प्रदेश में है। अगला क्वेश्चन है, भारत में रेलवे तंत्र कब स्थापित किया गया था? तो ये 1853 में स्थापित किया गया था, याद रखिएगा, जो कि 34 किलोमीटर की लाइन बिछवाई गई थी और किसके समय में? लॉर्ड डलहौजी के समय में बिछवाई गई थी पहली बार रेलवे लाइन मुंबई से थाने के बीच में। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा व्यावसायिक बैंक है? भारतीय स्टेट बैंक। भारतीय स्टेट बैंक भारत की सबसे बड़ी व्यावसायिक बैंक है, याद रखिएगा। इसकी स्थापना 1955 में की गई थी। अगला क्वेश्चन है, प्रथम क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना किस वर्ष की गई? तो 1975 में की गई थी। अगला क्वेश्चन है, विश्व के नारियल उत्पाद देशों में भारत का स्थान है? तो इसका स्थान तृतीय क्षेत्र में आता है, ध्यान रखिएगा आप सभी, नारियल के उत्पादन में। अगला क्वेश्चन है, मत्स्य उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो ये है दूसरा स्थान। तो मत्स्य उत्पादन में भारत में विश्व में कौन सा स्थान है? तो दूसरा स्थान है मत्स्य उत्पादन में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय स्टेट बैंक का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय है मुंबई, याद रखिएगा आप सभी, भारतीय स्टेट बैंक SBI का। अगला क्वेश्चन है, भारत में गठित पहली बार सहकारी समिति थी? साख समितियां। फिर साख समितियां जो है भारत में गठित पहली सहकारी समितियां थी। अगला क्वेश्चन है, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, यह नारा किसने दिया था? तो ए राइट आंसर है मोहम्मद इकबाल के द्वारा यह नारा दिया गया था कि सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। ऑप्शन में ए राइट आंसर है। तो चलिए आज कितना है, आज के इस सेट में कुल 50 क्वेश्चन कवर किए हैं। आज के ये सेट कैसा लगा आपको नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, और जो चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब करना, घंटे को प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं, जय हिंद, वंदे मातरम।